Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Teleprime में Multiple Legers कैसे बनाए जाते हैं और जो Legers बनाए गए हैं उन्हें Groups के साथ कैसे देख सकते हैं इससे पहले वाली वीडियो में हमने Leger या कह सकते हैं कि एक बार में एक Leger बनाना सीखा था इस वीडियो में हम Multiple Legers यानि एक साथ एक से अधिक Legers बनाने जा रहे हैं इसलिए इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए आप इससे पहले वाली वीडियो भी जरूर देखें एक बार फिर से आपसे निवेदन करेंगे कि आपको सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही लाब लेना चाहते हैं तो जैसा आप को वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें चलिए तो शुरू करते हैं आज का अध्याय हमने टैली में लेजर बनाते समय देखा था कि लेजर बनाते समय हमें उस लेजर से संबंधित ग्रुप भी चुनना होता है वैसे तो आपक लिस्ट ऑफ अकाउंट्स की मदद ले सकते हैं उसमें हमने बहुत ही सरल तरीके से ग्रुप कैसे चुनना है यह बताया है यहां हमें काम करने में आसानी हो उसके लिए हमें जो लेजर बनाने हैं उनके नाम और वे किस ग्रुप के अंतरगत आएंगे उसकी लिस्ट हमने ब इसरे option chart of accounts की साहेता से multiple ledgers बनाना बताएंगी, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, उसके लिए down arrow key से chart of accounts पर जाकर enter press करें, यहाँ पर दिखाई पढ़ रहे accounting masters में ledger highlighted है, enter press करें, और अब यहाँ multi masters के लिए या तो इस पर click करें, या alter के साथ H की press करें, देखिए list of multi masters आ रही है, हमें इसमें multi create select करना है, जो की highlighted है, तो enter press कर दें, यह multi laser creation screen आ गई है, इसमें सबसे पहले under group में उस group का नाम select करना होगा, जिस group के अंतरगत हम ledgers बनाना चाहते हैं, list of groups के लिए backspace की press करें, और अब इस list में से वो group select करें, जिसके अंतरगत आप ledgers बनाना चाहते हैं, यहाँ देखिए, हमें जो ledgers बनाना हैं, उनमें सबसे ज्यादा ledgers indirect expenses से समबंधित हैं, इसलिए सबसे पहले हम indirect expenses के अंतरगत आने वाली सारे ledgers बना रहे हैं, उसके लिए यहाँ हम indirect expenses group select कर रहे हैं, यहाँ हमें name of ledger में एक-एक करके उन ledgers के नाम देना होंगे, जिने हम indirect expenses group के अंतरगत बनाना चाहते हैं, हमने पहले ledger का नाम telephone expenses यहाँ पर type कर दिया है, अब enterprise करेंगे, यहाँ under में देखिए, हमने उपर जो group का नाम select किया था, वो यहाँ पर भी अपने आप आ गया है, अब यदि आपका कोई opening balance है, तो वो यहाँ लिख दें, enterprise करें, इसी तरह एक-एक करके सभी ledgers के नाम यहाँ पर type कर दें, यह हमने यहाँ सभी ledgers के नाम टाइप कर दिये हैं, अब control और A की इसको प्रेस करके हम इस ledger screen को accept कर लेते हैं, अभी हमने किसी एक ग्रुप के अंतरगत एक साथ कई ledgers बनाए, पर यदि आप एक साथ अलग-अलग ग्रुप के अंतरगत कई ledgers बनाना चाहते हैं, तो वो कैसे बना सकते हैं, आएए वो बताते हैं, उसके लिए alter और H keys प्रेस करें, यह देखिए list of multi masters आ रही है, हमें इस अब से पहले under group में all items select करना होगा, all items पहले से ही selected है, इसलिए हम enter press कर रहे हैं, अब आप जो भी ledgers बनाना चाहते हैं, उनका नाम type करें, हमने type किया purchase account, अब enter press करेंगे, list of groups में से आप जो भी ledgers बनाने जा रहे हूं, उससे समबंधित group select करें, हमने select किया purchase accounts group, और फिर ये enter press किया, यदि कोई opening balance है, तो वो यहाँ पर type कर दें, opening balance के बारे में हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था, और फिर enter press करें, और अब इसी तरह एक एक करके सभी ledgers के नाम type कर दें, और उनसे समबंधित group select करते हुए आगे बढ़ें, हमें जितने भी ledgers बनाने थे, उनसे सभी की details हमने यहाँ पर type कर दी है, अब control और A की से इस window को accept कर लेते हैं, इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको ledgers बनाना बताया था, और इस वीडियो में multiple ledgers बनाना बताया, आएए अब हम आपको बताते हैं कि जो ledgers हमने बनाए हैं उन्हें groups के साथ कैसे देख सकते हैं, अभी हम chart of accounts की screen पर हैं और multiple ledgers बनाने के लिए हम इसी screen से आगे गए थे, chart of accounts के नीचे list of ledgers लिखा हुआ है और उसके नीचे जैसा कि हमने list of accounts में आपको बताया था, टैली ने जितने भी groups या subgroups बना रखे हैं, उन सभी के नाम और उन groups में हमने जो ledgers बनाए हैं, उनके नाम और groups के ऊपर की और वे किस प्रकृती के हैं, जैसे assets, liabilities, expenses और income भी लिखा हुआ है, यदि आपको यहाँ किसी भी group या ledger में कहीं कोई गलती दिखती है और आप उसे ठीक करना चाहते हैं, यानि alter करना चाहते हैं, तो उस पर जाकर enterprise करें, यदि देखिए ledger alteration window आ गई है, यहाँ से आप ledger में alteration कर सकते हैं, alteration कैसे करते हैं, यह हम आपको इसके बाद वाली वीडियो में बताएंगे, और group में कैसे alteration करते हैं, यह आगे आने वाली वीडियो में बताएंगे, skip की प्रेस करके हम वापस पहले वाली स्क्रीन पर चलते हैं, अब यदि आप ये देखना चाहते हैं, कि लेजर बनाते समय आपने जो details दी थी, वो क्या थी, जैसे लेजर का नाम, उसका group, opening balance अत्यादी, तो F5 की को प्रेस करें, या फिर right बटन बार में लेजर व्यू आप्शन पर क्लिक करें, ये देखे, आपकी कमपनी में जितने भी लेजर्स बने हैं, उनके नाम के साथ उनकी details यहाँ पर आ रही है, आप चाहें तो इन्हें यहाँ से भी alter कर सकते हैं, उसके लिए जिस लेजर को alter करना है, उस पर जाकर enter प्रेस करें, यदि आप यहाँ से पहले वाली स्क्रीन पर जाना चाहते हैं, तो फिर से F5 की प्रेस करें, और यदि आप सिर्फ ग्रुप्स की लिस्ट देखना चाहते हैं, तो F4 की प्रेस करें, हम F4 की प्रेस कर रहे हैं, और यह देखें, लिस्ट आफ ग्रुप्स यहाँ पर करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कोई भी उपयोगी बात सीखने से आप वंचित ना रह जाएं तो कृप्या सभी वीडियो को ओर्डर में ही देखें इस वीडियो में हमने आपको बताया मल्टिपल लेजर्स बनाना और इसके बाद वाली वीडियो में हम बताएंगे कि लेज हुआ